जय हिंद साथियों, स्वागत आप सभी का अपने YouTube चैनल पर। तो बच्चों, मैं अभी आपके लिए एक एग्ज़ाम से संबंधित एक बड़ी अपडेट लेकर आ रहा हूँ। तो जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अभी अभी एक लेटर सामने आ रहा है जो Armoured centre की ओर से बताया जा रहा है। इसके अंदर आपके एग्ज़ाम को कंडक्ट करने की बात कही गई है। जो एग्ज़ाम 2020 और 21 का जो पेंडिंग थे उनको लेने की बात कही गई है।
हाँ जी, इस लेटर में वैकेंसीज़ के बारे में भी इंफॉर्मेशन दी गई है और लिखा गया कि 712 वैकेंसी अलॉट की गई हैं Armoured centre की ओर से और 915 कैंडिडेट फिट पाए गए हैं। पॉइंट टू में लिखा गया कि CEE for the same rally was initially planned on 30 जनवरी 2022। पहले एग्ज़ाम लेने की जो डेट थी वो आपकी 30 जनवरी 2022 को थी, लेकिन वो पोस्टपोन कर दी गई थी। अब क्या है, exam will be conducted after necessary clearance in the month of March April. अब आपका एग्ज़ाम मार्च के महीने में या अप्रैल के महीने में होगा ही होगा, एग्जैक्ट डेट यहाँ पर नहीं दी है। आपका एग्ज़ाम मार्च में भी हो सकता है और आपका एग्ज़ाम अप्रैल में भी हो सकता है। और verification of sports certificate of 38 candidate is still pending. जो 38 कैंडिडेट हैं स्पोर्ट्स वाले सर्टिफिकेट वाले, उनकी वेरिफिकेशन अभी भी पेंडिंग है, ये सेंटर की तरफ से इंफॉर्मेशन दी गई है। तो सभी बच्चे, इतना तो कन्फर्म है कि एग्ज़ाम आपका मार्च के महीने में या अप्रैल के महीने में 100% होगा ही होगा। अब डेट फिक्स होनी बाकी है, डेट आपकी कभी भी आ सकती है, तो आप इन पर ज़्यादा ध्यान ना देते हुए अब इतना कन्फर्म हो चुका कि आपका एग्ज़ाम जल्दी ही जल्दी होने वाला है, तो सभी बच्चे अपनी तैयारियों को तेज़ कर दीजिए। अब आपके पास इतना टाइम नहीं बचा है, अब डेट का इंतज़ार मत करिए, डेट कभी भी आ सकती है। सभी बच्चे अपनी पढ़ाई की तैयारी जारी रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।